Aam Aadmi Party की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। जेल में बंद Arvind Kejriwal के लिए कोर्ट से जो खबर आई है, उसके बाद Arvind Kejriwal की नींद गायब हो गई होगी। भ्रष्टाचार के मामले में आरोपी बनाए जाने के बाद भी Arvind Kejriwal इस्तीफा देने के लिए तैयार नहीं है। वो जेल से सरकार चलाना चाहते हैं, लेकिन अब कोर्ट के फैसले से Arvind Kejriwal एक्सपोज हो गए हैं और अगले साल होने वाले दिल्ली विधानसभा चुनाव से पहले कोर्ट से आई ये खबर Arvind Kejriwal के लिए बड़ा झटका है। दोस्तों, दिल्ली High Court ने दिल्ली सरकार के फ्रीबीज स्कीम की बखिया उधेड़ कर रख दी है। दिल्ली की कोर्ट ने दिल्ली सरकार को ऐसी फटकार लगाई है कि शायद जेल में Arvind Kejriwal को नींद भी नहीं आएगी। दोस्तों, PM Modi हमेशा से कहते आए हैं कि फ्रीबीज स्कीम इस देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी हिलाकर रख देगी, लेकिन देश का विपक्ष है कि जनता को गुमराह कर रहा है फ्री के लॉलीपॉप पर। लेकिन देश के PM Modi जो कहते आए हैं कि ये व्यवस्था देश की आर्थिक स्थिति हिलाकर रख देगी, उसमें कहीं ना कहीं सच्चाई तो है, क्योंकि कोर्ट ने भी फ्रीबीज स्कीम को लेकर दिल्ली सरकार को फटकार लगाई है, जिसके बाद Kejriwal सरकार की मुश्किलें बढ़ सकती है, खासकर जब अगले साल दिल्ली में चुनाव होने हैं। कैसे दिल्ली में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले Aam Aadmi Party की मुश्किलें बढ़ गई है, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल दिल्ली के कोचिंग सेंटर में यूपीएससी स्टूडेंट्स की मौत के मामले में एक बार फिर High Court में सुनवाई हुई। उच्च स्तरीय जांच की मांग को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कई अहम टिप्पणी की। एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन की अगुवाई वाली बेंच ने दिल्ली की व्यवस्था और शहर की बढ़ती आबादी के बीच कई खामियों का भी जिक्र किया। जज ने यह भी कहा कि सब्सिडी की वजह से लगातार दिल्ली की आबादी बढ़ रही है। एक्टिंग चीफ जस्टिस ने मुफ्त की योजनाओं को लेकर सरकार को नसीहत भी दी। बार एंड बेंच के मुताबिक High Court के एक्टिंग चीफ जस्टिस ने कहा कि आज दिल्ली की आबादी 3.3 करोड़ है और संख्या लगातार बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि दिल्ली में सब्सिडी है। ये बड़े नीतिगत फैसले हैं। हम जानते हैं कि दिल्ली कहां जा रही है। इस मुद्दे पर चर्चा करने की जरूरत है। कोर्ट ने कहा कि दिल्ली के प्रशासकों को मानसिकता बदलनी चाहिए। यदि मानसिकता ये है कि सब कुछ मुफ्त होना चाहिए, हर चीज मुफ्त नहीं हो सकती। पिछली सुनवाई के दौरान भी कोर्ट ने दिल्ली सरकार की मुफ्त वाली स्कीमों को लेकर टिप्पणी की थी। अदालत ने तब कहा था कि सरकार लोगों से टैक्स नहीं लेना चाहती तो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा कहां से आएगा। कोर्ट ने दिल्ली की शासन व्यवस्था पर भी कई सवाल खड़े किए और कहा कि यहां अथॉरिटीज बहुत हैं, लेकिन कोई नहीं लेता। सुनवाई के दौरान एक्टिंग चीफ जस्टिस ने दिल्ली में अतिक्रमण और MCD के कामकाज को लेकर भी टिप्पणी की। उन्होंने कहा कि दिल्ली की समस्या ये है कि यमुना में भी अतिक्रमण करके इमारतें बन रही है। दिल्ली की समस्या ये है कि यमुना में भी अतिक्रमण हो गया है। दिल्ली के आम नागरिकों में माइंडसेट ये है कि यमुना बहती रहेगी, अतिक्रमण से फर्क नहीं पड़ता। जस्टिस मनमोहन ने कहा कि दिल्ली के केंद्र में अतिक्रमण करके इमारतें बन रही है।
दिल्ली के केंद्र में ये चीजें हो रही हैं। उन्होंने कहा कि जब हम इन्हें गिराने का आदेश देते हैं तो आप छत में फुटबॉल के बराबर छेद करके छोड़ देते हैं। कोर्ट ने यह भी कहा कि समय आ चुका है कि दिल्ली के प्रशासनिक अथॉरिटीज और इंफ्रास्ट्रक्चर के ढांचे की दोबारा जांच की जाए। तो देखा आपने कैसे High Court ने Aam Aadmi Party की चिंता बढ़ा दी है। Aam Aadmi Party दावा तो खूब करती है कि उसने दिल्ली की समस्याओं को दूर कर दिया है, लेकिन आज भी दिल्ली के लोग बारिश में बाढ़ और गर्मी में पीने की पानी की समस्याओं से जूझ रहे हैं, तो वहीं ठंड में प्रदूषण से भी दिल्ली वाले परेशान रहते हैं। ऐसे में एक दशक से दिल्ली की सत्ता पर काबिज होने के बाद भी फ्रीबीज स्कीम के अलावा Arvind Kejriwal ने क्या किया है, ये बड़ा सवाल है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।